और खबर दिल्ली से, जहां एक बार फिर उपराज्यपाल और दिल्ली सरकार आमने सामने है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को उन्हीं के सरकार के विभाग के सचिव ने करीब 164 करोड़ का नोटिस भेजा है। आरोप है कि दिल्ली चुनाव के दौरान आम आदमी पार्टी सरकार ने सरकारी विज्ञापन की आड़ में राजनीतिक प्रचार किया और अब इस नोटिस पर आम आदमी पार्टी का कहना है कि बीजेपी दिल्ली सरकार के अधिकारियों को नाजायज तरीके से कंट्रोल करके जबरदस्ती ऐसे नोटिस दिलवा रही है। सुनवाते हैं मनीष सिसोदिया का क्या कुछ कहना है।
ये अफसरों का, अफसरों पे कंट्रोल का दुरुपयोग कर रही है भारतीय जनता पार्टी, कि अफसरों को मजबूर कर रही है कि वो मुख्यमंत्री जी को इस तरह के नोटिस दें, मंत्रियों को टारगेट करें और काम ना करें, जनता के लिए काम ना करें। केजरीवाल जी चाहते हैं अफसरों को जनता के काम पे लगाएं। भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि अफसर केवल और केवल केजरीवाल जी के ऊपर और उनके मंत्रियों के ऊपर टारगेट करते रहें, काम ना करें। इससे बड़ा उदाहरण नहीं हो सकता अफसरों पर नाजायज कंट्रोल का किस तरह से कर रहे हैं।
और Sharad Sharma हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ गए हैं। शरद, ये जो विज्ञापन वाला मामला है, मुझे याद है ये 2016 में भी उठा था, 17 में भी हम देख रहे थे, ये चला था पूरा मामला, आ, लेकिन एक बार फिर ये मामला जो है इसने तूल पकड़ लिया है और उपराज्यपाल और दिल्ली सरकार यहाँ पर आमने सामने। इसके बारे में समझाएं और ये विवाद अब किस तरफ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है?
देखिए, हुआ यह था कि 2015 में अरविंद केजरीवाल पूर्ण बहुमत के साथ मुख्यमंत्री चुनकर आए और दिल्ली में उनकी सरकार बनी। तो उसके बाद जैसे हर कोई सरकार करती है, उन्होंने भी अपने सरकार के विज्ञापन शुरू किए। लेकिन उसी दौरान सुप्रीम कोर्ट की ने भी एक जो है सरकारी विज्ञापन के में जो आम जनता का पैसा पैसा है उसका दुरुपयोग रोकने के लिए एक कमेटी बनाने के लिए कहा था। तो पंद्रह सोलह के दौरान जब अरविंद केजरीवाल सरकार जो है विज्ञापन दे रही थी, तभी कांग्रेस नेता अजय माकन ने भी शिकायत करी थी कि सरकारी पैसे का दुरुपयोग हो रहा है। तो दिल्ली हाई कोर्ट ने यह मामला जो है उस कमेटी को भेज दिया, जो सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर केंद्र सरकार ने कमेटी बनाई थी। तीन सदस्य इसके, ये तीन सदस्य कमेटी थी। तो उसने ये आरोप लगाया कि दिल्ली सरकार ने कुछ चार क्राइटेरिया बनाए थे। इन क्राइटेरिया पर दिल्ली सरकार ने जो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस हैं उनका उल्लंघन किया है और ये जो खर्चा हुआ है इसका पैसा जो है दिल्ली सर, दिल्ली सरकार ने जो खर्च किया है ये आम आदमी पार्टी से वसूला जाए, क्योंकि उनका ये कहना था कि ये सरकारी विज्ञापन के नाम पर एक पॉलिटिकल पार्टी का या एक पॉलिटिकल पार्टी के नेता का प्रचार हुआ है। तो ये वही मामला है जो 2016 में शुरू हुआ था। 2017 में जो है सत्तानवे करोड़ का रिकवरी नोटिस जो है, जो अभी डीआईपी विभाग है उसी ने सत्तानवे करोड़ का नोटिस भेजा था। दो हज़ार और उसके बाद मामला वो ठंडा हो गया। फिर 2018 में कुछ नहीं हुआ, 2019 में कुछ नहीं हुआ, 2020 में कुछ नहीं हुआ, 2021 में कुछ नहीं हुआ, चार साल तक कुछ नहीं हुआ। लेकिन अब जो पिछला साल अभी निकला है, दिसंबर महीने में जो मौजूदा उपराज्यपाल हैं उन्होंने जो है मुख्य सचिव को निर्देश दिए कि आम आदमी पार्टी से इसकी रिकवरी की जाए। तो उसी के तहत अब जो है जो डीआईपी विभाग के सेक्रेटरी हैं उन्होंने जो है रीअसेस किया है कि जो सत्तानवे करोड़ थे वो बढ़कर निन्यानवे करोड़ से ज्यादा हो गए हैं और ऊपर से इंटरेस्ट भी हो गया है, तो कुल एक करोड़ रुपए से ज्यादा का जो है रिकवरी की का नोटिस भेजा है।
जी।
और ये अरविंद केजरीवाल के नाम पर है क्योंकि ये आम आदमी पार्टी के नेशनल कन्वीनर के नाम पर जो है नोटिस भेजा गया है। तो 10 दिन का समय दिया गया है, लेकिन फिलहाल जो है आम आदमी पार्टी ने चिट्ठी लिखी है डीआईपी सेक्रेटरी को कि वो कॉपी दें उन विज्ञापनों की जि, जिनका पैसा जो है आम आदमी पार्टी से मांगा जा रहा है। ये तो है दोनों के बीच में क्या चल रहा है, लेकिन एक लीगल स्थिति अदिति ये है जो सभी लोग चर्चा कर रहे हैं, जो सवाल भी है वो ये है कि दिल्ली सरकार एक अथॉरिटी है, एक सिस्टम है और आम आदमी पार्टी एक पॉलिटिकल पार्टी है।
बिल्कुल। जी।
कानून की नजर में ये दोनों अलग अलग हैं। दिल्ली सरकार ने अगर कोई खर्चा किया है तो उसकी खर्चे की भरपाई जो है आम आदमी पार्टी क्यों करेगी, ये जो है हम आने वाले समय में देखेंगे जब मामला कोर्ट में जाएगा।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया शरद विस्तार से समझाने के लिए इस पूरे मामले को।